आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने question की photo खीचो उसे crop करो और तुरंत वीडियो solution पाओ डाउनलोड नाओ LCDs in the year 2011 and 2013 अगर हम इस ग्राफ को देखते हैं तो हमारे पास दो एक्सिस है यह हो जाएगा हमारा X-axis और यह हो जाएगा हमारा Y-axis एक्स एक्सिस में हमारे पास वर्ष ताट इस एर दिया गया है और Y-axis में हमें उत्पादन दिया गया है तिस भी कैन से production जो वाइट कलर में है वो देनोट कर रहा है TV को और जो ब्लाक कलर में है वो देनोट कर रहा है LCD को तो हमें यह पे क्या करना है हमें रेशियो लेना है of the LCD that is produced in the year 2011 and 2013 तो हम क्या find out कर सकते हैं हमें ratio find out करना है हम कह सकते हैं ratio will be equal to the LCD that is produced okay so it will be equals to LCD that is produced in the year 2011 divided by the LCD that is produced in the year 2013 so kim values लिख लेते हैं बात करते हैं अगर LCD produced in 2011 तो वो हो जाएगा हमारा 8000 और LCD produced in 2013 वो हो जाएगा हमारा 12000 अगर हम values लिख लें it will be 8000 divided by 12000 तो simplify करेंगे तो we will get 2 by 3 तो हमारा ratio हो जाएगा 2 is to 3 okay options लेते हैं हम कह सकते हैं हमारा option B बिलकुल correct है that is 2 is to 3 will be the ratio of the production of LCDs in the year 2011 and 2013 I hope the question is clear to all thank you